This news is sponsored by Heera Banquet Hall, fully air conditioner at Syed Ali Chabutra near Shah Ghaus Hotel. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबका इस्तकबाल A18 Telangana News के ख़ास खबरनामे पर। आज 28 अगस्त सैटरडे का दिन है। आइए नाजरीन देखते हैं आज का ख़ास खबरनामा। तेलंगाना रियासत में सितंबर की पहली तारीख को तमाम स्कूल्स और दीगर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस तैयार है खुलने के लिए। तमाम स्टाफ मेंबर्स खुसूसन टीचर्स, स्टूडेंट्स और पेरेंट्स को चाहिए कि कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल्स को फॉलो करें और मास्क लाजमी इस्तेमाल करें। Doctor Anjul Dayal, senior paediatrician Continental Hospital ने बेहतरीन दो सिंपल स्टेप्स बताए हैं कोविड नाइन्टीन से बचने। पहला स्टेप है, ज़रूरी है अपने बच्चों को मास्क की अहमियत बताएं, टीचर की इजाज़त के बिना मास्क नहीं निकालना चाहिए। और दूसरा स्टेप है, पेरेंट्स अपने बच्चों को एक छोटा सैनिटाइज़र का बॉटल देना चाहिए और हर पीरियड के बाद उन्हें इस्तेमाल करने कहना चाहिए। और डॉक्टर अंजुल ने साथ ही कहा कि अगर स्टूडेंट्स की तबीयत ख़राब है तो स्कूल भेजने की ज़रूरत नहीं। साथ ही उन्होंने कहा स्कूल्स मैनेजमेंट को भी चाहिए कि सबकी सेफ्टी के लिए अहकामात करें। आज बरोज़े 28 अगस्त सैटरडे के दिन Praja Sangrama Yatra Telangana BJP state president Bandi Sanjay Kumar ने श्री भाग्य लक्ष्मी मंदिर कदीम चार मीनार से यात्रा का आगाज़ किए। यात्रा शुरू करने से पहले संजय और दीगर BJP incharge Tarun Chugh, union tourism minister G Kishan Reddy और दीगर सीनियर पार्टीज लीडर ने मंदिर में पूजा की और हज़ारों की तादाद में बीजेपी सपोर्टर्स से मुखातिब हुए चार मीनार पर। इस मौके पर बंडी संजय ने एआईएमआईएम को निशाना बनाते हुए कहा कि एआईएमआईएम सियासी पार्टी तालिबान की जहनीत रखते हैं। इस प्रोग्राम के दौरान बीजेपी एमएलए राजा सिंह दिखाई नहीं दिए। बंडी संजय से सवाल करने पर मालूम हुआ कि BJP MLA Raja Singh court case में बिजी थे। खौफनाक सड़क हादसे के दौरान तीन दिन की दुल्हन और उनके वालिद की मौत वाक़ हुई, जबकि दूल्हे और ड्राइवर को शदीद जख्मे आए। ये लोग कडम मंडल पंदावापुर गांव से वापस आ रहे थे वलीमा करके। आज सुबह अचानक कार का खौफनाक सड़क हादसा पेश आया। दूल्हा और दुल्हन की शादी तीन दिन पहले हुई थी। दुल्हन मोनिका को शदीद जख्मे आए, जिससे मोनिका की मुकाम हादसा पर मौत वाक़ हो गई और दूल्हा राजैया को शदीद जख्मे आए, लेकिन वो सांस ले रहा था, जिसके बाद फ़ौरन उसे नज़दीकी हॉस्पिटल शरीक किया गया। पुलिस ने बताया कि ड्राइवर कार चलाते वक्त कार बेकाबू हो गई और ट्रैक से नीचे गिर गई, जिसके सबब ये खौफनाक सड़क हादसा पेश आया और दो लोगों की मुकाम हादसा पर ही मौत वाक़ हो गई।
टीपीसीसी प्रेसिडेंट ए रेवंत रेड्डी ने तेलंगाना चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव से सवाल किए कि क्यों लेबर मिनिस्टर माला रेड्डी के खिलाफ एक्शन नहीं लिया गया। साथ ही रेवंत रेड्डी ने माला रेड्डी पर इल्ज़ाम आयद किया कि माला रेड्डी ज़मीनात कब्जा किए हैं। रेवंत रेड्डी ने जोशीले अंदाज में सवाल करते हुए कहा कि तेलंगाना चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने former deputy chief minister T Rajaiah और फॉर्मर हेल्थ मिनिस्टर एटला राजेंद्र को लैंड ग्रैबिंग के मामले में पार्टी से निकाल दिए थे, तो क्यों माला रेड्डी को नहीं निकाला जा रहा है कैबिनेट से। उन्होंने कहा कि क्या इंसाफ और कायदे कानून सबके लिए अलग अलग है। रेवंत रेड्डी ने गांधी भवन पर मीडिया से बात करते हुए ये सवालात किए। जुम्मे के दिन कांग्रेस लीडर रेवंत रेड्डी ने बड़ा खुलासा करते हुए कहा कि मिनिस्टर माला रेड्डी के खिलाफ लैंड ग्रैबिंग के मुतालिक उनके पास ठोस सबूत है। उन्होंने कहा अगर मिनिस्टर माला रेड्डी के खिलाफ सख्त एक्शन लेने रेडी है तो रेवंत रेड्डी तमाम सबूत मीडिया, गवर्नमेंट एजेंसीज और स्टेट गवर्नमेंट को देंगे। जस्टिस एम एस रामाचंद्रा राव जो सीनियर जज है तेलंगाना हाई कोर्ट के, जुम्मे के दिन उन्हें अपॉइंट किया गया चीफ जस्टिस के लिए और चीफ जस्टिस की जिम्मेदारियां लेने के लिए कहा गया कुछ समय के लिए। प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने जस्टिस रामाचंद्रा राव को अपॉइंट किए चीफ जस्टिस की ड्यूटीज निभाने के लिए, क्योंकि तेलंगाना हाई कोर्ट में पहले चीफ जस्टिस हिमा कोहली थी जिनका ट्रांसफर होगा सुप्रीम कोर्ट में। फिलहाल जस्टिस रामाचंद्रा राव ही चीफ जस्टिस के ड्यूटीज की जिम्मेदारी लेंगे। तब तक कोई नया चीफ जस्टिस नहीं मिल जाता तब तक तेलंगाना हाई कोर्ट के लिए चीफ जस्टिस की जिम्मेदारियां रामाचंद्रा राव लेंगे।